ओम शान्ती आज 17 ओगस्ट 2021 के बाबा के मदूर महावाक्य सुनेंगे और आज की मुडली में बाबा ने कहा बच्चे जब तुम शिवाबा के श्रीमत प्रमान डाइरेक्शन प्रमान चलते हो तो संपूर्ण ट्रस्टी बन जाते हो प्रवरत्ती में रहते हुए भी जैसे शिवाबा के भंडारे से पलते हो मन से सरेंडर हो जाते हो और बाबा कहे जो शिवाबा के भंडारे से भोजन स्विकार करते हैं उसका रिदय शुद्ध हो जाता है कहा बेर जाता है शिबाबा का बंडारा भरपूर काल कंटक दू तो हमेशा यही समझना है कि हम शिबाबा के बंडारे से पलते हैं और इसे लिए संपूर्ण ट्रस्टी हो करके रहना है सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य ओम शांती मीठे बच्चे बाप और वर्से को याद करने में तुम्हारी कमाई भी है तो तंदुरस्ती भी है तुम अमर बन जाते हो प्रश्न है रदै को शुद्ध बनाने की सहज युक्ति कौन सी है उत्तर है कहां भी रहो ट्रस्टी होकर रहो हमेशा समझो हम शिव बाबा के बंडारे से खाते हैं शिव बाबा के बंडारे का भोजन खाने वालों का रदै शुद्ध होता जाता है प्रवरत्ती में रहते अगर श्रीमत प्रमान डाइरेक्शन पर ट्रस्टी बन कर रहते तो वह भी शिव बाबा का बंडारा है मन से सरेंडर है ओम शांती जन्म जन्मांतर आधा कल्ब बच्चों ने सत्संग कीए है इनसे सादू, संत, पंडित, आधी सब मनुष्यों का सत्संग है सब मनुष्य का सत्संग होता है यह कोई भी मनुष्य का सत्संग नहीं शिव बाबा जब आकर पढ़ाते हैं तो यह कोई मनुष्य का सत्संग नहीं इसको कहा जाता है रुहानी सत्संग सुप्रीम रूह, रूहों के साथ रूह रिहान अर्थात सत्संग करते हैं। रूह रिहान माना बाबा के रदय की वार्तालाब है, रूहों के साथ। तो जब परमात्मा सुप्रीम रूह, हम रूहों के साथ रदय की वार्तालाब करते हैं, यही सत्संग करते हैं। यहां तुम कोई मनुष्य से नहीं सुनते हो, न देवताओं से सुनते हो, तुम सुनते हो भगवान से, भगवान को हमेशा नेराकार कहा जाता है, और भगवान आते ही तब है, जब बच्चों को भगवान भगवती बनाने के लिए पढ़ाना है, जब बाबा को पढ़ाना है, और जिस पढ़ाई से भगवान भगवती बनते हैं, बहुत सुन्दर बात बाबा आगे कहते हैं, भगवान और भगवती का पद सिवाई भगवान के कोई दे न सके, तुम बच्चे जानते हो, कल्प कल्प संगम्युग होता है, तो नेराकार भगवान आकर हमको ज्ञान देते हैं, यह भी सिर्फ तुम ही समझते हो, दूसरा कोई मुश्किल समझ सके, शिव बाबा आते हैं जरूर, परन्तु, उनके बदले कृष्ण को गीता का भगवान कह दिया है, तो जरूर सबकी बुद्धी में मनुष्यतन ही आता होगा, तुम ही दैवी गुण वाले थे, और अब आसुरी गुण वाले बने हो, फिर अब दैवी गुण वाले बनते हो, दैवी गुण वालो को इश्वरिय संप्रदाई, आसुरी गुण वालो को आसुरी संप्रदाई कहा जाता है, अब निराकार बाब, निराकार संप्रदाई, अर्थात आत्माओं को पढ़ाते हैं इसलिए कहा जाता है इश्वरिय संप्रदाई अत्वा रूहानी संप्रदाई इश्वर आकर के हम बच्चों को पढ़ाते हैं इसलिए कहा जाता है इश्वरिय संप्रदाई अत्वा रूहानी संप्रदाई जिन्हें रूहानी बाप आकर पढ़ाते हैं अभी तुम रूह अभीमानी बनते हो कितनी सुन्दर बाद बाबा ने कही आत्म अभीमानी को नया नाम दिया बाबा ने कि अभी तुम रूह अभीमानी बनते हो हम आत्मा है, बाप हमको पढ़ाते हैं कहते हैं मुझे याद करो, तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे, रूहों को ही पढ़ाते हैं, वही नौलेज़फुल है, और रिशी मुनी आदी तो सब नेती नेती कहते गए अर्थात हम रूह को नहीं जानते हैं, जब तक वह ज्ञान सागर्प सन्मुख न आए, तो ज्ञान कैसे समझाए, यह अच्छी रिती समझने की बाते हैं, हमको कोई मनुष्य नहीं पढ़ाते हैं, आज बाबा ने पक्का कराया है इस बात को, कि हमें कोई मनुष्य नहीं सुनाता, न कोई मनुष्य पढ़ाता है, न कोई यह मनुष्य का सत्संग है, हमको पढ़ाने वाला स्वयम परमात्म है भगवान है यह सुप्रीम रू है तो इसलिए बाबा कहे हमको कोई मनुष्य नहीं पढ़ाते हैं हमको बाप पढ़ाते हैं वह है बेहत का बाप निराकार यह भी बच्चों को समझाया है साकार और निराकार दो बाप हर एक को होते हैं एक रूहानी और दूसरा जिस्मानी रूहानी बाप ही आकर रूहों को पावन बनाते हैं तुम जानते हो हम पावन थे पतीत बने फिर पतीत से पावन कैसे बनते हैं चित्र भी सामने है, बाबा राय देते हैं कि घड़ी घड़ी चक्र के सामने जाकर बैठो, तो बुद्धी में सारा ज्ञान आ जाएगा, कि हम अभी संगम यूग पर बैठे हैं, और सभी अपने को कलियूग में समझते हैं, कलियूग को घोर अंध्यारा कहा जाता है, अभी तुम हो, कहा पर, संगम पर, अभी तुमको रोश्नी है, सत्यूग में फिर तुमको यह ज्ञान नहीं मिलता है, बाप जब आते हैं, तब ही घोर सोजरा होता है, यह संगम यूग है ही कल्यान कारी यूग, इन जैसा यूग कोई होता ही नहीं, जब की बाप आते हैं, संगम यूग पर ही बाप आते हैं, इसलिए संगम यूग को कल्यान कारी यूग कहा गया है, आगे बाबा कहते हैं, सत्यूग को कल्यान कारी नहीं कहेंगे, वहां किसका कल्यान नहीं होता है, कल्यान संगम पर ही होता है सत्यूग में तो है ही कल्यान संगम पर कल्यूग को सत्यूग कल्यानकारी बनाते हैं तो अब तुम्हारा देखो कितना कल्यान होता है सिर्ख बाप और वर्से को याद करने में कितनी तुम्हारी कमाई है कमाई की कमाई भी है और तंदुरस्ती की तंदुरस्ती भी है बाबा को याद करने में बाबा कहे कमाई की कमाई भी है और आत्मा पुरुष्ट पुष्ट अर्था तंदुरस्त हो जाती है और तंदुरस्ती की तंदुरस्ती भी है तुम्हारा जीवन अमर बनता है तुम्हारी कभी अकाले मृत्यु नहीं होती है तो बच्चों को कितनी खुशी रहनी चाहिए क्योंकि तुम्हारी बुत्ती में सारी नौलेज है यहां तुम बच्चे आते हो तो पुर्शार्थ कर म्यूजियम में चित्रों पर समझाने के लायक बनना चाहिए अपने को लायक बनाने के लिए साथ आठ रोज बैठ कर सीखो नावा कहे अपने को लायक बनाने के लिए साथ आठ रोज बैठ कर सीखो प्रैक्टिस हुई चट भागा सर्विस पर सर्विस करके फिर लौट आए यह सीखना तो बहुत सहज है चित्र को सामने देखने से ही बुद्धी में आ जाता है कि हम संगम पर बैठे हैं आज की दुनिया में बहुत मनुश्य है कल बहुत थोड़े होंगे इतने ये सब वापस जाने है अभी बाप स्वयम आये हैं बच्चों की कितनी इज़त रखते हैं दूर देश का रहने वाला आया देश पर आये रावन का देश पर आया देश है न राम के देश में तो कभी रावन आन सके इस पर एक कहानी अत्वक कथा भी सुनाते हैं जो भी कथाएं सुनाते हैं वह सब है कहानिया न तो कहानियों में कोई सार है न नौविल्स में कोई सार है नौविल्स भी कितने धेर बिखते है सिर्फ नौविल्स बेचने वाले लगपती बन जाते है अभी तुम बच्चों की परवरिश तो बाब के हाथ में है बाबा स्वयम हमारी परवरिश कर रहे है बस तुमी से खाऊ अर्था तुम्हारे ही भंडारे से खाऊ तुम्हारी सारी परवरिश यहां ही होती है जो सरेंडर हो जाते हैं उनकी परवरिश तो होती ही है लेकिन जो मन से भी समझते हैं कि यह सब कुछ इश्वर का बाब का है मैं ट्रस्टी हूँ हम श्रीमत पर ही चल कर खर्चा आदी करते हैं ऐसे जो समझते हैं वह भी शिवाबा के भंडारे से खाते हैं शिवाबा के भंडारे से खाने से रिदय शुद्ध होता है ऐसे नहीं कि वह शिवाबा के भंडारे से नहीं खाते हैं बाबा कहे सभी जब समझते हैं कि हम शिवाबा के भंडारे से खाते हैं तो बाबा कहे ऐसे नहीं कि वह शिवाबा के भंडारे से नहीं खाते कौन प्रवरती मार्ग वालों के लिए बाबा कहते हैं बाप के डाइरेक्शन पर चलने वाले भी जैसे की बाबा के बंडारे से खाते हैं इतनी कुई ये बात बाबा ने कही चाहे प्रवरती में रहते हैं चाहे कहीं भी रहते हैं लेकिन जब बाप के डाइरेक्शन पर चलने वाले वह भी जैसे बाप के भंडारे से खाते हैं जिस भंडारे से खाया वह भंडारा भरपूर काल कंटक दूर बहुत सुक्ष्म बात यहां बाबा ने कही है कि जब हम ये समझते के शिबाबा का भंडारा है और वहां से हम भोजन स्विकार कर रहे हैं तो वो भंडारा हमेशा भरपूर रहेगा वो भंडारा कभी भी खाली नहीं हो सकता है अर्थात वहां गरी भी नहीं आ सकती है दाल रोटी भी बाबा चरूर खिलाता है बाबा ने कहा है जो शिव बाबा को स्विकार करा के स्विकार करते हैं तो उनके लिए कभी भी ऐसा नहीं होता वो भूप से मरे इसलिए बाबा कहे जिस भंडारे से खाया वो भंडारा भरपूर काल कंटक दूर उसके बाद तुम कभी भी अकाले मृत्यों को नहीं पाएंगे इतनी प्राक्ति है एक तो जब श्यबाबा के डाइरेक्शन पर चलते हैं तो श्यबाबा का बंडारा हो गया उस बंडारे से खाया तो रदई शुद्ध हुआ दूसरा वो बंडारा सदा भर पूर रहता है और तीसरा बाबा कहे उसकी कभी भी अकाले मृत्यों नहीं पाएंगे इस समय ही शिवाबा आते हैं उनकी महिमा भी गाई हुई है शिव जैनती भी मनाते हैं परन्तु उनका बंडारा कैसा होता है यह कोई भी नहीं जानते हैं बाबा भी बरोबर आते हैं ना बच्चे जो भी आते हैं उनको शिव बाबा के बंडारे से खाना मिलता है अच्छा मेल सरेंडर होता है तो ठीक है अगर वह सरेंडर नहीं होता तो माताएं क्या करें क्योंकि कमाई है पती की वह तो सरेंडर होता नहीं वह तो जब आमदनी करे तब स्तरीखाएं जोड़ा सरेंडर है तो फिर शिव बाबा के बंडारे से परवरिश हो सकती है बाबा कहे जो कपल्स भी सरेंडर होते हैं बाबा के बंडारे में तो जैसे कि उनकी परवरिश भी बाबा के बंडारे से ही होती है यह बाप बच्चों को अच्छी रिती समझाते हैं बुद्धी में रखना है, हम बाप के पास बैठे हैं जब तक करमातीत अवस्था हो जाए तब तक हम भाबा के पास बैठे हैं दिन प्रती दिन हम अपने स्वराज्य के नस्दीक आते जाते हैं समय बीटता जाता है, तुम नस्दीक आते जाते हो, सत्युक के पहले वर्ष में अब कितने वर्ष कहेंगे? सत्युक का पहला वर्ष शुरू होने के लिए बाबा कहें अब कितने वर्ष कहेंगे? अब कितना नस्दिक आ गए है बाप कहते हैं बच्चे अब तुम्हारा 84 का चक्र पुरा होता है तुमने अब 84 जन्मों के चक्र को जाना है चक्र को देखने से ही कहेंगे हम अभी संगम युग पर है चक्र को देखने से चक्र का चित्र देखने से ही कहेंगे अभी हम संगम पर है इस तरफ है कल्यूग उस तरफ है सत्यूग कल हम अपने सुगधाम में होंगे दुनिया को पता नहीं है वो तो बिल्कुल ही गोर अंध्यारे में है तुम बच्चों को बहुत खुशी होने चाहिए बेहत के बाप से हम 21 जन्म की कमाई करते है मनुश्य को हमेशा कमाई में खुशी होती है तो बाबा भी कहे तुम बच्चों को बहुत खुशी होने चाहिए क्यों? क्योंकि बेहत के बाप से हम 21 जन्म की कमाई करते है सदा सुख का वर्सा पा रहे है यह खुशी रहती है, स्वर्ग वासी बनना यह तुम्हारी ही तकदीर में है, कितनी सुन्दर बात बाबा ने कही, स्वर्ग वासी बनना यह तुम्हारी ही तकदीर में है, स्वर्ग एक वंडर्फुल चीज है, जैसे सेवन वंडर्स दिखाते हैं न, यह तो सबसे बड़ा व ये लक्ष्मी नारायन स्वर्ग के मालिक थी। इसलिए बाबा ने लिखा था उपर में सूर्यवंशी का लिखो उसके नीचे चंदरवंशी का लिखो तो आधा कल्प पूरा हो जाएगा। सूर्यवंशी चंदरवंशी बारा सो पचास वर्ष तो फिर लाको वर्ष की तो बाती उड़ जाए। वहाँ बाहु बल में कितना खर्चा होता है। सेना को संभालने में कितना खर्चा होता है। यहां शुरू से लेकर अंत तक कुछ भी खर्चा नहीं होता है, यह तो बाप और बच्चों का हिसाब है, खर्चे की बात नहीं, यहां बच्चे आकर रिफ्रेश हो, इसलिए मकान आदी बनाते हैं, बाबा ने यह मकान आदी क्यों बनवाए, क्योंकि बाबा कहे बच्चे आ पात रिफ्रेश हो, इसलिए मकान आदी बनाते हैं, बच्चों का हिसा है, सोबी कितने दिन तो पास वो गए, कितने दिन तो निकल गें अभी बाकी थोड़े दिन है, तो बावा कहें बच्चों का ही पैसा है, सो भी कितने दिन तो पास हो गए, बाकि थोड़े दिन है खर्चा कुछ भी नहीं, तुम जीवन मुक्ती पाते हो, बिगर कौरी खर्च इसमें सिर्फ मेहनत की बात है भगवान को तो सब भक्त याद करते हैं परन्तु या नहीं जानते कि भगवान कौन है भगवान को न जानने के कारण बहतों को भगवान मान लेते हैं अब तुम बच्चों को सच्चे बाप का परिचय देना है और एक को बाबा कहे सच्चे बाप का परिचय देना है बाबा ने कितनी बार समझाया है बड़े बड़े चित्र मुक्prus स्थानों पर लगाओ जैसे एरोड्राम है एरोड्राम वाले क्या लेंगे उनको समझाओ यह तो सब मनुष्य के कल्यान के लिए है इनको समझने से की मनुष्य बाप से वर्सा ले विश्व का मालिक बन सक्ते है मुख्य है देली, देली कैपिटल है न, वहाँ तो सब इखठे होते हैं वहाँ टीन पर ऐसे बड़े बड़े चित्र हो, मुख्य है ही त्रिमूर्ती, गोला और जाड़ यह सीड़ी तो कमाल की है, इसमें विनाश आदी भी अच्छी रिती लिखा हुआ है और पतीत पावन परमपिता परमात्मा है, वह पाने की गंगा, चचकर। ब्रह्मा कुमार कुमारिया पूश्ते हैं, इश्वर सर्व्यापी है, वह एक निराकार परमपिता परमात्मा है बाप से तो बच्चों को वर्सा मिलता है, मुख्य है ही यह चित्र त्रिमूर्थी का चित्र भी बहुत बहुत वैलियोबल है ब्रह्मा द्वारा विश्णुपूरी की स्थापना होती है फिर वही पालना भी करेंगे बच्चों को अथा खुशी रहने चाहिए बच्चों को अथा खुशी रहने चाहिए बेहत का बाबा हमको पढ़ाते है स्वर्ग का मालिक बनाने के लिए बाबा आकर स्वर्ग की स्थापना और नर्क का विनाश कराते हैं इसलिए महा भारत लड़ाई भी साथ में है हर पाँचजार वर्ष बाद ये चक्र फिरता है बाप भी कल्प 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 के संगम यूगे आते हैं गीता में उन्होंने फिर यूगे यूगे लिख दिया है सोवी पांच यूग है पांच बार आए परमात्मा यूगे यूगे आते तो पांच बार आए अच्छा फिर 24 अउतार, फलाना उतार क्यों लिख दिया है मनुष्य कितने यग्यत तब तिर्थादी करते है समझते हैं ये सब रास्ते भगवान से मिलने के हैं परंतु परंतु भगवान के पास तो कोई भी जा नहीं सकते है आधा कल्प कितना माथा मारा भगवान के पास तो नहीं जा सकते क्यों? क्योंकि उपर जाने का रास्ता ही नहीं है इसलिए भगवान से मिलना है तो जब तक वो न आये तब तक तो मिलने ही सकते हैं तो आधा कल्प कितना माथा मारा है जनम जन्मान तर फेरे लगाएं या किया फिर भी बाप नहीं मिला अभी बाप तुम बच्चों के कितना नस्दिक है तुमसे बात कर रहे हैं तुमको समझा रहे हैं तुम समझते हो कल्प कल्प हो बहु हम ऐसे मिलते हैं जो कुछ बीता कल्प कल्प होगा वही दादा जोहरी होगा फिर उसमें भी बाबा प्रवेश करेंगे फिर वही बच्चे आकर बाप के बनेंगे और फिर से स्वर्ग का वर्सा लेंगे यह बाप का तुम बच्चों के साथ अनादी अविनाशी पाड कल्प कल्प ऐसे ही रिपीट होता रहता है अच्छा सब रुखानी बच्चों की रुखानी मादपिता बाप दाधा को यात्यार और नमस्ते शुकरिये बाबा शुकरिये आज के मुर्ली से धारणा के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट यह कल्यान कारी संगम यूग है इसमें हर बात में कल्यान है कमाई ही कमाई है बाप और वर्से को याद कर 21 जन्म के लिए जीवन को अमर बनाना है दूसरी पॉइंट प्रवरत्ती में रहते मन बुद्धी से सरेंडर होना है श्री मत पर खर्चा करना है पूरा ट्रस्टी होकर रहना है श्यव बाबा का बंडारा भरपूर आलकंटक तूर आज का बाबा का मुदुर बर्दान है विस्तार की रंग भी रंगी बातों से किनारा कर मुश्किल को सहज बनाने वाले सहज योगी भवव जब बाब को देखने के बजाए बातों को देखने लग जाते हैं तो कई क्वेश्चन उत्वन होते हैं और सहज बात भी मुश्किल अनुभव होने लगती है क्योंकि बाते हैं व्रिक्ष बाब के बीज जो विस्तार वाले व्रिक्ष को हाथ में उठाते हैं वो बाब को किनारा कर देते हैं फिर विस्तार एक जाल बन जाता है जिसमें फंसते जाते हैं बातों के विस्तार में रंग बे रंगी बाते होती हैं अर्था चटपटी बाते इंट्रेस्ट डिलाने वाली बाते होती हैं जो अपनी और आकर्शित कर लेती हैं इसलिए बीज रूप बाप की याद से बिंदी लगाकर उससे किनारा कर लो तो सहज योगी बन जाएंगे आज का बाबा का स्लोगन है मैं और मेरे पन की एलॉई को समाप्त करना ही रियल गोल्ड बनना है अच्छा, ओम शाद